दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से hn 2.0 के नए सेशन में। आज के इस सेशन में हम बात करेंगे सूरदास जी के जीवन परिचय की। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले भी हम अनेक जीवन परिचयों की बात कर चुके हैं जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस सेशन को शुरू करते हैं। महाकवि सूरदास का जन्म रुनकता नामक ग्राम में सन 1478 ईस्वी में पंडित रामदास के घर हुआ था। पंडित रामदास सारस्वत ब्राह्मण थे। कुछ विद्वान सिही नामक स्थान को सूरदास का जन्म स्थल मानते हैं। सूरदास जी जन्मांध थे या नहीं, इस संबंध में अनेक मतभेद हैं। कुछ लोगों का कहना है कि बाल मनोवृत्तियों एवं मानव स्वभाव का जैसा सूक्ष्म और सुंदर वर्णन सूरदास ने किया है, वैसा कोई जन्मांध व्यक्ति कर ही नहीं सकता है। इसलिए ऐसा प्रतीत होता है कि वे संभवतः बाद में अंधे हुए थे। यानी लोगों का कहना है कि ये बचपन से अंधे नहीं थे, क्योंकि इन्होंने जैसा मानव स्वभाव का सूक्ष्म और सुंदर वर्णन किया है तो ऐसा कोई अंधा व्यक्ति नहीं कर सकता है। तो इसलिए उन लोगों का कहना है कि सूरदास जी बाद में अंधे हुए, जन्मांध नहीं थे। सूरदास जी श्री वल्लभाचार्य के शिष्य थे। वे मथुरा के गऊ घाट पर श्री नाथ जी के मंदिर में रहते थे। सूरदास का विवाह भी हुआ था। विरक्त होने से पहले वे अपने परिवार के साथ ही रहा करते थे। पहले वे दीनता के पद गाया करते थे, किंतु वल्लभाचार्य जी के संपर्क में आने के बाद वे कृष्ण लीला का ज्ञान करने लगे। कहा जाता है कि एक बार मथुरा में सूरदास जी से तुलसी की भेंट हुई और धीरे धीरे दोनों में प्रेम भाव बढ़ गया। सूर से प्रभावित होकर ही तुलसीदास ने श्री कृष्ण गीतावली की रचना की। सूरदास जी की मृत्यु सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में गोवर्धन के पास पारसौली नामक ग्राम में हुई थी। अगर इनकी प्रमुख रचनाओं की बात करें तो सूरसागर, सूर सारावली और साहित्य लहरी इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। सो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा है। अगर दोस्तों आपके लिए ये सेशन हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ इस सेशन को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, बने रहिए hn 2.0 के साथ। धन्यवाद।